R P tech में आपका स्वागत है। आइए दोस्तों, नए वीक की शुरुआत हो चुकी है और आज भी दोस्तों हम आप सभी के लिए लेकर आ चुके हैं एकदम कमाल की गर्मा गर्म खबरें, आपको सुनने में मजा आएगा। लेकिन खबरों का सिलसिला शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, बेल आइकन को बजाइए, क्योंकि हम इसी तरीके से रोजाना आपके लिए वीडियोस लेकर आते रहते हैं। तो दोस्तों बिना वक्त गवाए आज की भी tech news शुरू करते हैं। पहली खबर की शुरुआत करते हैं दोस्तों पोको से। पोको ने अपने finally poco buds x one को लॉन्च कर दिया है भारत में। वैसे यही टी डब्ल्यू एस के अगर कुछ स्पेक्स के बारे में बात करें तो twelve point four M M के में ड्राइवर्स देखने को मिल जाएंगे। गेमिंग के लिए लो लेटेंसी मोड दिया गया है, Bluetooth version five point three का support, I P fifty four की रेटिंग भी देखने को मिलेगी। आप पांच इक्वलाइजर साउंड प्रोफाइल भी क्रिएट कर सकते हो और आपको क्वाड माइक देखने को मिल जाएगा, वो भी ए I N C के सपोर्ट के साथ। और यही टी डब्ल्यू एस की अगर कीमत की बात करें तो ये टी डब्ल्यू एस की जो प्राइस है वो भारत में रखी है one thousand six hundred ninety nine rupees. जी हाँ, और ये टी डब्ल्यू एस आज से सेल पर आ चुके हैं, तो अगर आप इसे परचेस करना चाहते हो तो आप इसे जरूर से फ्लिपकार्ट पर चेकआउट कर सकते हो। वीवो की बात करें दोस्तों, तो वीवो की vivo V forty series सात अगस्त को लॉन्च होने वाली है भारत में, जिसमें हमें दो स्मार्टफोन देखने को मिलने वाले हैं, Vivo V forty, Vivo V forty Pro। वैसे Vivo V forty Pro smartphone की स्पेसिफिकेशंस एंड प्राइसिंग डिटेल निकलकर बाहर आ चुकी है लॉन्चिंग से पहले। अगर स्पेक्स के बारे में बात करें तो सिक्स पॉइंट सेवन एट इंच के में वन पॉइंट फाइव के रेजोल्यूशन के साथ आने वाली ओ एल ई डी डिस्प्ले देखने को मिलेगी, वो भी वन हंड्रेड ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। MediaTek Dimensity nine thousand two hundred plus chipset के में ताकत देखने को मिल जाएगी। Fifty plus fifty plus fifty megapixel का ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप होने वाला है। हालांकि फिफ्टी मेगापिक्सल का में फ्रंट सेल्फी कैमरा मिल जाएगा। Five thousand five hundred milliampere की बैटरी देखने को मिलने वाली है, वो भी अस्सी वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ। Android fourteen out of box देखने को मिलेगा। ड्यूअल स्पीकर्स होने वाले हैं, I P sixty eight की रेटिंग भी देखने को मिलेगी। वैसे यही स्मार्टफोन की अगर कीमत की बात करें तो इस स्मार्टफोन की प्राइस कही जा रही है भारत में देखने को मिलेगी forty nine thousand nine hundred ninety nine rupees. जी हाँ, वैसे देखते हैं दोस्तों ये स्मार्टफोन को भारत में किस कीमत पे लॉन्च किया जाता है, ये तुम्हें सात अगस्त को पता चल ही जाएगा। वन प्लस की बात करें दोस्तों, तो वन प्लस ओपन ये जो स्मार्टफोन है इसमें एक नया एडिशन देखने को मिलेगा, एपेक्स एडिशन, जो कि दोस्तों एक फोल्डेबल स्मार्टफोन है और देखने में काफी बेहतरीन प्रीमियम लग रहा है। जी हाँ, वैसे दोस्तों यही स्मार्टफोन में ब्रांड ने खुद से कंफर्म किया है कि स्मार्टफोन में आपको sixteen G B RAM and one T B storage का वेरिएंट देखने को मिलेगा। जी हाँ, अब देखते हैं दोस्तों वन प्लस ये स्मार्टफोन की क्या प्राइस सेट करता है। Let's see. One plus की ही बातें चल रही है दोस्तों, तो अगली खबर भी वन प्लस के ओर से आ रही है। भाई वन प्लस एस फाइव ये जो स्मार्टफोन है जो कि बहुत ही जल्दी चाइना में लॉन्च होने वाला है। वैसे दोस्तों लॉन्चिंग से पहले स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस की डिटेल्स निकलकर बाहर आ चुकी है। स्मार्टफोन की अगर स्पेक्स के बारे में बात करें तो सिक्स पॉइंट सेवन एट इंच के में वन पॉइंट फाइव के रेजोल्यूशन के साथ आने वाली eighty L T P O display देखने को मिलने वाली है।
जी हाँ, Qualcomm Snapdragon eight Gen three chipset के में ताकत देखने को मिल जाएगी। पचास मेगापिक्सल का मेन रियर कैमरा होने वाला है, साथ ही साथ Android fourteen out of the box देखने को मिलेगा, अलर्ट स्लाइडर होने वाला है, six thousand two hundred milliampere की बैटरी एंड हंड्रेड what का हमें वायर्ड फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी मिलेगा। जी हाँ, अब दोस्तों ये स्मार्टफोन कहा जा रहा है कि हमें इस साल के अंत तक चाइना में देखने को मिलेगा और उसके बाद ये स्मार्टफोन को ग्लोबली लॉन्च किया जाएगा। और कहा जा रहा है ये ग्लोबली आएगा तो भाई OnePlus thirteen are के नाम से रिब्रांड होके आएगा, एज वेल एज भारत में भी यही नाम से देखने को मिलने वाला है। अब देखते हैं दोस्तों स्मार्टफोन में हमें क्या कुछ नया देखने को मिलता है और इसे किस कीमत पे कितनी ही जल्दी भारत में लॉन्च किया जाता है। सैमसंग की बात करें दोस्तों, सैमसंग ने फाइनली अपना Samsung Galaxy F fourteen four G ये जो स्मार्टफोन जिसे लॉन्च कर दिया है भारत में। वैसे यही स्मार्टफोन के अगर स्पेक्स के बारे में बात करें तो ये सिक्स पॉइंट सेवन एट इंच की हमें F H D plus display देखने को मिल जाएगी, I P S L C D display, वो भी नाइंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। जी हाँ, Qualcomm Snapdragon six eighty chipset के में ताकत देखने को मिलेगी। Fifty plus two plus two megapixel का ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप होने वाला है। हालांकि थर्टीन मेगापिक्सल का हमें फ्रंट सेल्फी कैमरा मिल जाएगा। फाइव थाउजेंड मिली एम्पियर की बैटरी देखने को मिलने वाली है, पच्चीस वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ Android fourteen out of the box होने वाला है। वैसे दोस्तों सैमसंग ने प्रॉमिस किया है कि ये स्मार्टफोन में आपको दो एंड्रॉइड अपडेट्स एंड चार साल की सिक्योरिटी अपडेट्स भी देखने को मिलेगी। जी हाँ, और ये स्मार्टफोन की अगर कीमत की बात करें तो ये स्मार्टफोन की जो प्राइस है वो भारत में रखी है eight thousand nine hundred ninety nine rupees. वैसे आपको ये स्मार्टफोन की प्राइस कैसी लगी कमेंट में जरूर से बताइए। ओप्पो की बात करें दोस्तों, Oppo Reno thirteen series, Oppo Find X eight series, इन सभी डिवाइसेस की जो बैटरी कैपेसिटी है उसकी डिटेल्स निकल कर बाहर आ चुकी है, आप खुद से देख लीजिए। वैसे दोस्तों इनमें से मुझे personally Oppo Find X eight Ultra ये स्मार्टफोन की बैटरी कैपेसिटी काफी बेहतरीन लग रही है। सिक्स थाउजेंड वन हंड्रेड या six thousand two hundred M A H की बैटरी होने वाली है। हालांकि अगर कंपेयर किया जाए S twenty four Ultra smartphone में तो भाई उसमें सेम साइज हमें देखने को मिल जाती है, पर सिर्फ फाइव थाउजेंड मिली एम्पियर की बैटरी दी गई है। यहाँ पर काफी ज्यादा ही बैटरी दी गई है। अब देखते हैं दोस्तों ओप्पो के सभी डिवाइसेस हमें कितनी ही जल्दी देखने को मिल जाते हैं। लावा की बात करें दोस्तों, लावा ने अपना साइलेंटली lava yuva star ये जो स्मार्टफोन जिसे ऑफलाइन लॉन्च कर दिया है। जी हाँ, वैसे यही स्मार्टफोन का रिटेल बॉक्स भी हाथ में आ चुका है, आप खुद से देख लीजिए। और यही स्मार्टफोन के स्पेक्स के बारे में बात करें तो हमें सिक्स पॉइंट सेवन फाइव इंच की हमें एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलेगी, नॉच डिस्प्ले, वो भी सिक्सटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। ऑक्टा कोर प्रोसेसर होगा। अब ये कौन सा प्रोसेसर ये ब्रांड ने अभी तक नहीं बताया। जी हाँ, इसी के साथ थर्टीन मेगापिक्सल का ड्यूअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। हालांकि फाइव मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा होने वाला है। फाइव थाउजेंड मिली एम्पियर की बैटरी देखने को मिल जाएगी, टेन what के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ, एंड्रॉइड फोर्टीन गो एडिशन के साथ ये स्मार्टफोन आएगा। वैसे ये स्मार्टफोन की अगर कीमत की बात करें तो स्मार्टफोन का four G B RAM sixty four G B storage के साथ आने वाला जो वेरिएंट है जिसकी प्राइस भारत में रखी है five thousand nine hundred ninety nine rupees. जी हाँ, वैसे क्या सोच है आपकी ये स्मार्टफोन को लेकर कमेंट में जरूर से बताइए।
सैमसंग की ओर से एक और खबर आ रही है दोस्तों, Samsung Galaxy Tab S ten plus. जी हाँ, जो कि सैमसंग की ओर से आने वाला अभी तक का सबसे मोस्ट पावरफुल टैब होने वाला है, जो कि गीक बैच पर स्पॉट किया जा चुका है। वैसे वहां से पता लग रहा है दोस्तों कि ये जो टैब आएगा जिसमें हमें MediaTek Dimensity nine thousand three hundred plus chipset की ताकत देखने को मिलेगी। ट्वेल्व जी बी रैम का सपोर्ट होने वाला है, Android fourteen out of the box देखने को मिल जाएगा। जी हाँ, वैसे देखते हैं दोस्तों सैमसंग का ये जो टैब है जो कि हमें कितनी जल्दी देखने को मिल जाता है। काम के डील की बात करें दोस्तों, अगर आपको चाहिए वायरलेस स्पीकर वो भी कम कीमत में, वो भी अच्छी ब्रांड का, तो ये जो डील है ना वो आपके लिए डेफिनेटली काम की होने वाली है दोस्तों। जे बी एल के और सना J B L Go three, ये जो वायरलेस स्पीकर है जो कि अभी फिलहाल आपको काफी कम कीमत में अमेज़न पर देखने को मिल जा रहा है। वैसे यही स्पीकर की अगर कुछ फीचर्स के बारे में बात करें तो दोस्तों ये ब्लूटूथ स्पीकर आने वाला है जो कि काफी ड्यूरेबल रहेगा। जी हाँ, एक साल की वारंटी भी है और साथ ही साथ दोस्तों आपको साउंड क्वालिटी इफेक्ट काफी बेहतरीन देखने को मिल जाएगी, लंबे वक्त तक ये चलेगा, टाइप सी पोर्ट का इस्तेमाल भी देखने को मिल जाएगा और क्या चाहिए। और यही स्पीकर की अगर कीमत की बात करें तो अभी आपको अमेज़न पर देखने को मिल जा रहा है सिर्फ two thousand seven hundred ninety nine rupees में। जी हाँ, वाकई काफी बेहतरीन डील है, किलर डील है। अगर आपको चाहिए तो आप इसे जरूर से चेकआउट कर सकते हो, उसकी जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। गेमिंग की बात करें दोस्तों, shadow of the Ninja, ये जो अपकमिंग टाइटल है जो कि उनतीस अगस्त को रिलीज होने वाला है दोस्तों। जी हाँ, वैसे दोस्तों ये गेम आपको P S four, P S five, Xbox series, Nintendo Switch, Microsoft Windows यानी कि पी सी पर भी देखने को मिलेगी, यानी कि सभी प्लेटफॉर्म्स पर ये गेम आने वाली है। वैसे दोस्तों एक action role playing adventure game होने वाली है, फाइटिंग गेम होने वाली है। अगर आपको भी इस टाइप की गेम खेलने का मजा आता है तो ये गेम आपके लिए काफी बेहतरीन होगी। वैसे दोस्तों कहा जा रहा है स्टोरी लाइनअप काफी अच्छी होगी ये गेम की। जी हाँ, अब ये तो क्या है कि आने के बाद ही पता चल सकता है। वैसे आप हमें ये बताइए कि आपकी सबसे पसंदीदा एक्शन गेम कौन सी है, चाहे पी सी पे, चाहे कंसोल पे, चाहे स्मार्टफोन पे, जो भी गेम आपको पसंद कमेंट में जरूर से बताइए। तो बस आज की tech news यहाँ पे खत्म होती है, उम्मीद करता हूँ पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक कीजिए, चैनल पर अगर आप जरूर से नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिए। कल मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए keep all smiling, stay safe, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।